किसान भाइयों, धान की खेती खरीफ सीजन की सबसे महत्वपूर्ण फसल है। देखा जाए तो धान की खेती अधिकतर उन क्षेत्रों में होती है जहां पे सिंचाई के अच्छे संसाधन मौजूद हैं। किसान भाई, धान की खेती में रोपाई के लिए धान की नर्सरी का काम शुरू करने वाले हैं। ऐसे में धान की खेती से बम्पर पैदावार लेने के लिए धान की अच्छी किस्मों की नर्सरी लगाना सबसे महत्वपूर्ण होता है। किसान भाई, हमेशा नर्सरी के लिए अच्छी क्वालिटी की उन्नत किस्मों का ही चयन करें, क्योंकि इस प्रकार की किस्मों में कीड़े और रोग की संभावना कम होती है और यह कम समय में अधिक पैदावार देने में सक्षम होती है। किसान भाइयों, अलग-अलग क्षेत्रों में कई प्रकार की अलग-अलग वैरायटियों की खेती हमारे किसान भाई करते हैं, जो 90 से 130 दिन में तैयार होती हैं। लेकिन आज हम आपके लिए धान की अच्छी क्वालिटी वाली टॉप क्लास की चार किस्मों की जानकारी लेकर आए हैं, जिनकी खेती कर आप कम समय में अधिक उत्पादन प्राप्त कर सकते हैं। किसान भाइयों, वीडियो को आगे बढ़ाते हुए हम जानते हैं अपनी उन टॉप क्लास की किस्मों के बारे में। इनमें हमारी पहली वैरायटी है किसान भाइयों पूसा चौदह साठ। पूसा चौदह साठ बासमती धान की एक किस्म है। किसान भाइयों, इसके दाने लंबे, वजनदार और खाने में भी बहुत ही ज्यादा स्वादिष्ट होते हैं। धान की इस किस्म को 2007 में विकसित किया गया था, जो कि 130 से 135 दिन में पक के पूरी तरह से कटाई के योग्य हो जाती है। इस किस्म की औसतन पैदावार किसान भाइयों 25 से 30 कुंटल प्रति एकड़ है। इसके पौधों की लंबाई मीडियम रहती है। इस किस्म के धान के पौधों में प्रति बाली दानों की संख्या 170 से 190 दाने होते हैं। किसान भाइयों, अब हम अपनी दूसरी सबसे बेस्ट वैरायटी के बारे में बात करें तो वो है किसान भाइयों पूसा सुगंध थ्री। किसान भाइयों, यह एक अर्ली वैरायटी है जो कि 120 से 125 दिन में पक के पूरी तरह से तैयार हो जाती है। किसान भाइयों, इस वैरायटी में फुटाव काफी अधिक होता है। हर एक पौधे में 15 से 16 कल्ले होते हैं। किसान भाइयों, बालियां काफी लंबी होती हैं। बालियों में दानों का भराव भी भरपूर मात्रा में होता है। यदि किसान भाइयों हम इसकी पैदावार की बात करें तो यह वैरायटी आपको 22 से 24 कुंटल प्रति एकड़ पैदावार निकालकर दे सकती है। किसान भाइयों, हमारी जो तीसरी वैरायटी है वह है सबसे बेस्ट वैरायटी है, वो है डी आर आर तीन सौ दस। एक सौ पच्चीस दिनों में पक के तैयार होने वाली यह किस्म सबसे पॉपुलर किस्म है। किसान भाइयों, रोग प्रतिरोधक की बात करें तो इस किस्म में रोग काफी कम लगते हैं, क्योंकि यह वैरायटी बीएलबी, रेड ब्लास्ट जैसे और भी खतरनाक रोगों के प्रति काफी ज्यादा सहनशील होती है। किसान भाइयों, इस मामले में भी यह वैरायटी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। इसमें रोग बहुत कम लगते हैं। यदि हम इसकी लंबाई की बात करें तो यह वैरायटी मध्यम वर्ग की वैरायटी है। लगभग 105 से 110 सेंटीमीटर तक इसकी लंबाई होती है। हर एक पौधे में दानों का भराव अच्छे से और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में होता है और खाने में भी यह वैरायटी काफ़ी अच्छी है। यदि किसान भाइयों हम इसकी पैदावार की बात करें तो 55 से 60 कुंटल प्रति हेक्टेयर पैदावार आप इससे निकाल सकते हैं। तो किसान भाइयों, अब हम बात करते हैं अपनी चौथी सबसे बेस्ट वैरायटी के बारे में। तो वह है किसान भाइयों सवन्ना सीड्स की विकसित की हुई बीज कुबेर, जो कि आजकल मार्केट में काफी चर्चा का विषय बना हुआ है। किसान भाई आंख बंद करके उसको मार्केट से खरीद रहे हैं और बुआई कर रहे हैं। किसान भाइयों, आज हम भी अपने वीडियो में इसी बीज के ऊपर चर्चा करेंगे। आखिर क्यों यह धान बीज किसानों की पहली पसंद बना हुआ है? लोग इसको बीज देखकर नहीं बल्कि नाम से ही खरीद रहे हैं। तो चलिए किसान भाइयों, हम वीडियो को शुरू करते हैं। किसान भाइयों, यह धान बीज कावेरी कंपनी के सुप्रसिद्ध किस्म है, जिसे जी के कुबेर नाम से जानते हैं। यह रिसर्च किस्म है, इसे हाल ही में विकसित किया गया है। यह वैरायटी आप जितनी प्रसिद्ध है उससे ज्यादा मजेदार इस किस्म की बनने की कहानी है, क्योंकि यह किस्म डेमो में सफल नहीं हुआ था। किसान भाइयों, अब हम इसकी विशेषताओं के बारे में बात करेंगे जो इसे नंबर वन वैरायटी के रूप में निकाल रही है। यह किस्म 115 से 125 दिन में पक के पूरी तरह से कटाई के योग्य हो जाती है। इससे किसानों का यह फायदा होता है कि इसके कटने के बाद लोग आलू, मटर व अन्य अगेती खेती किसान भाई कर सकते हैं। किसान भाइयों, इस किस्म में कल्लों की संख्या लगभग 16 से 18 होती है। दाना पतला, छोटा व चमकदार होता है। खाने में भी यह वैरायटी काफी ज्यादा स्वादिष्ट होती है। इस यह किस्म मध्यम ऊंचाई वाली है। उत्पादन की बात करें तो किसान भाइयों, यह किस्म आपको 28 से 30 कुंटल प्रति एकड़ उत्पादन निकालकर दे सकती है। किसान भाइयों, इन्हीं सब कारणों की वजह से यह किस्म आज नंबर वन किस्म के रूप में निकल रही है। तो किसान भाइयों, आप भी चुनिए एक ऐसा धान बीज जो एक अच्छा उत्पादन आपको निकाल कर दे सके। तो यह थी किसान भाइयों हमारी चार सबसे अच्छी पैदावार देने वाली वैरायटियां। अगर आप इनका चयन करते हैं तो निश्चित ही आप धान की फसल से एक अच्छा उत्पादन कर सकते हैं। तो मिलते हैं किसान भाइयों हम अपने अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद दोस्तों।